गांधी जी गाया करते थे इश्वर अल्ला तेरो नाम सब को सन्मति दे भगवान मैं हैरान होता हूँ गांधी जी जैसे बिद्वान ने इश्वर और अल्ला दोनों को एक कैसे मान लिया अल्ला शब्द का आर्थ ही ये है कि दूसरा कोई नहीं केवल एक ब्रह्म है और इश्वर में दो शब्द है इश और वर इश का मतलब है मालिक वर का मतलब है सीनियर बड़ा तो जब हम ईश्वर कहते हैं तो हम ये मान लेते हैं कि बहुत से परमात्मा हैं उन परमात्माओं में हम सबसे बड़े परमात्मा की आराधना कर रहे हैं तो ये तो फिर ईश्वर अल्ला नहीं हुआ फिर जितने शब्द हम इश्वर के लिए और प्रियोग में ला रहे हैं उनके बारे में भी विचार करने की जरूरत है जैसे शब्द है भगवान, सब को सनमति दे भगवान अब वान का अर्थ तो होता है चलाने वाला धारक जैसे धनवान, रतवान, गाड़ीवान, हाथीवान, सीलवान ये तो वान तो हो गया अब भगशब जो है वो इस्त्री की जननेंद्री है अब इस्त्री की जननेंद्री को चलाने वाला भगवान हमारा आराध्य है, हमारा हिस्ट है ये तो विचार करने की बात पड़ेगी क्या हम इश्वर को केवल प्रजनन के रूप में ही स्विकार करते हैं मंदिरों में शिव लिंग है उस पर आप जल चड़ाते हैं शब्द ही बता रहा है कि आप शिव के लिंग की पूजा कर रहे हैं नीचे वाले भाग को यो नहीं कहते हैं ये शब्द अगर आपके बच्चे घर में बोल दें तो आप उनको डाट देते हैं ये श्लील शब्द नहीं बोला करतें लेकिन मंदिरों में आप भगवान को अगर सेक्शुल सिंबर के तोर पर ही पूजा कर रहे हैं तो फिर इस पर तो विचार करना ही पड़ेगा जब भी चाहें तब कर लीजी